हालो फ्रेंद्स वेलकम बाक तो माई चानल आइन दिस सरस हीर और आज का जो व्लॉग है वो आल अबाउट तीज के ओपर है गाईस येस आइमिन ये वीडियो पूरे दिन का लास्ट मैं जो शूट कर रही हूं जिसे मैं स्टार्ट करने वाली हूं आइमिन मैं क्या बोलू मे मेरे अंदर आज मैंने फास्ट रखा है फीवी मेरे अंदर इतना एनरजी है कि मैं ये पूरा वीडियो शूट कर पा रही हूं और आज का पूरा दिन था बहुत ही जादे अमेजिंग था और परस्टाइम हम लोग ऐसे जाते नहीं है लेकिन मंदिर गये वहां पे आरती भ पूरा वीडियो आप लोग को कैसे लगा और एंड में मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करियेगा गाई तो थाइंक्यू सो मच पर योर लव एन सपोर्ट और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं अपने जो लीविंग एरिया का डेकॉरेशन की चीजे हैं वो मैं रेडी कर रही हूँ ये एक बाउल है उसमें पानी डाल के मैं फ्रेश फूल रख रही हूँ इससे ये होता है कि घर में काफी पीस बनी रहती है और काफी अच्छा ये होता है और दूसरा मैंने ऐसे डेकॉरेटेट थाली में लेकर के मैंने इस चीज को डेकॉरेट कर रही हूँ और इसको ऐसा मैंने कुछ बनाया है आप लोग देखिए और ये मैं अपने डाइनिंग एरिया में रखूंगी जहां पे हम लोग खाना और खाते हैं और ये मेरा रूम ह को भी ठीक ठाक कर लिया है और इसके बाद मैं अपने जो दर्वाजा का इंटरेंस है उसको मैं थोड़ा सा ऐसे डेकॉरेट कर रही हूँ और इस इस माई हॉल मैंने हॉल को भी अच्छे से यू नो सारे चीज़े अपने जगह पे रखती हैं इसको अच्छे से I mean neat and clean and सारे अच्छे से डेकॉरेशन कर दिया है जो कि मैंने बोला था कि मैं ये अपने लिव मेरिया है इसके बाद मैं थोड़ा बैठ गई लिकॉस मैं बहुत ठक गई थी तो मैंने सिया के साथ थोड़ा सा टाइम पास करना चाहा और हम लोग खेल रहेते हैं मुझे सिया को छेड़ने में बहुत मज़ाता है क्या है आज क्या है सिया क्या है बोल बोल सिया शी इस सच अ डार्लिंग ये अलग से ही इस घर का सबसे बेस्ट पार्ट है जो कि मुझे बहुत साथे पसंद है और लग के लिए ही हमारे घर का दूसरा डॉग है जो हमें बुलती ना कुछ तो अच्छे करम कियोंगे जो इस घर में आए बहुत ही प्यारी है बहुत ही सुदर है और बहुत ही साफ सुदरी भी है इसे खेलना है गीर गया क्या या क्यूटी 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 और मैं फिर चली गई नहाने के लिए और उसके बाद नहा क्या है मैं मैंने सोचा मैं अपने पैरों पे अलता लगा लूँ जो कि ये हमारे में जो ट्रेडिशन है सोल, सिंगार करना जो कि बहुत इंपोर्टन्ट है उसमें अपने पैरों पे ऐसे अलता लगा के और दोनों पैरों पे अच्छे से अलता लगा करके रेडी रहना और ये कंपलसरी है गाईज हम लोग में इस्पेशली जो नौर्थ साइड है वैसा ये मैंने बहुत ट्राइ किया लगाने का बट एंड में जो रिजल्ट आया लुक इट दिस क्या हुआ है ये इतना सुंदर बनाना चाहा मैंने लेकिन क्या बहुत और ये मैं जो साड़ी है और जो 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 एलेरी है वो पहनने वाली हूँ जो कि मैं आप लोग को ये लुक दिखा रही हूँ ये सब चीजे मैं पहनने वाली हूँ and this is my whole look मैंने मेकप का नहीं रखा because वो बहुत लबा वीडियो हो जाता था और ये पूरा दिन का ब्लॉक था तो मैंने सोचा कि ठीक है मैं मेकप नहीं आड़ कर रही हूँ and फिर यहां पे मैंने पूजा स्टार्ट किया और मेरी प्यारी सी सासूमा यहां पे मेरा वीडियो बना रही थी because वही एक थी जो क्यामरा अच्छे से ये कर सकती थी but उन्होंने काफी अच्छा शूट किया I am so happy कि उन्होंने ये किया and somehow ये पूरा you know वीडियो मैनेज हो गया and मैंने अच्छे से पूजा किया आप लोग देखिए और ये मेरे पूरे भगवान है जो कि हमारा ये मंदिर है और ये बहुत ही क्यूट सा छोटा सा मंदिर है जो हमने सजाए अपनी घर में then फिर से हम पूजा करके थोड़ा बैठे शाम हो गई थी and socha कि थोड़ा सा टाइम पास करके फिर हम लोग मंदिर जाएंगे and then आप लोग देखिए मैं सिया के साथ कितना मस्ती करी मैं नहीं घर के सब लोग सिया के साथ बहुत मस्ती करते हैं even मेरी सासु मा भी तेसे लूप देका तेसे लूप अई लगे थी प्राइब लोगे लोगे अच्ण चुट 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 तेसे आपके लोगे रहे अना कुट रहो ओमा लोगा अच्छ देन हम लोग मंदिर के लिए निकले विकॉस हमें लग रहा था कि हम बहुत लेट हो गए हैं फिर भी हमें डाउख था कि मंदिर ओपन है कि यह हैं पट्टिक है भगवान का नाम ले करके निकलते हैं सो हम लोग घर से निकले एंसिया बहुत जादे एकसाइटेड हो रहे थी पर नीचे आने के बाद सारे गनपती जा रहे थे फिर सम्हाव कैसे भी हम मंदिर पहुचे और यह है मंदिर में जो एक छोटा सा शॉप था वहाँ पर हारफुल बेच रहे थी और यह मंदिर है गाईज और लखली खुला था यह यह झाल है यह है कि लुटा इस दो बेख देख भूब हैं और तो पहसादा है जो चड़ावे की चीज़े थी वो सब लेकर के हम मंदिर के अंदर गए यहाँ पर हमें पता चला की अल्रेडी मा पार्वती की और शंकर जी की आरती हो रही थी और आम सो थाइंगफुल की मैं इस आरती का पार्ट बन पाई और मैंने अच्छे से पूजा किया आप लोग देखिए आप नाप पार्ट बन स्वामी जी की आरती जो कोई दन दावे तोडे क्रेम सही थेखावे हाथ लगाथ लगाथ वानंद स्वामी कातरी हर स्वामी मनवांचित खलपावे ओम जरहर मादेवाब फूरे अवाला बाबा परवती प्यारा पूरी जटावाला बाबा रहते मतवाला बाबा पिते भंग प्यारा दॉता में गां सभी राज दॉता में गांग विराज रू परद्धारा त्व मुझे अल खर भर महादेव कि आप लोगों के साथ लिखा का लगता है तो नहीं सच्चे है दोस्त ऐसे होते हैं बुला ले तो बील से मैंने मा दुर्गा को मैंने हार फुल चड़ाया और फिर सारी उन्हीं के क्रिपा से यह सब दिन मैं देख पा रही हूं तो मुझे भगवान जी का ऐसे सेवा करना और सारे रिचुल्स फॉलो करना मुझे बहुत जादे पसंद है I mean मैं बहुत जादे एक सुकून महसूस करती हूँ जब भी यह सब करती होती हूँ तो मैंने सोचा कि मैं सब पहले जो जो भगवान है सब को निपडालू फिर शंकर भगवान को मैं अच्छे से उनको दूद और जो चड़ावा है वो चड़ाओंगी तो फिर यहां पे हम चड़ाए मैं और मेरी सासुमा सासुमा को मैंने बोला कि आप भी थोड़ा चड़ा दो बट उन्होंने बोला कि नहीं बेटा मैं तुम्हें हाथ लगा देती हूँ तुम चड़ाओ या मैं चड़ाओ यह की बात है and she's so sweet तो हम मतलब मैंने चड़ाया और उन्होंने मुझे इसे पकड़ के रखा था कि ऐसा था कि तुम चड़ाओ और वो फल मुझे भी थोड़ा मिलता रहे तो ऐसे करके हमने शंकर भगवान की आर्थी की and then इसके बात से हम मंदिर के अंदर गए जो की साई बाबा का मंदिर है वहाँ पे गए तो पता चला की सारी औरते बैठी है बैठ के यहाँ पे जो शंकर भगवान और पार्वती माता का कथा है न वो सुन रहे थी आप लोग देखिए और सुनिये भी जर्शमे आवे दिलादी की मतने तरत चला जर्शंटी मिन भगवान तक रहने नशे के जर्शचाँ मिन भगवान झाती के रख्णावर्ण मुझत 1968 के रख्णावर्ण міज भगवान पत्रमावर्ण मयunnत्तु पह पार जर्श्चाँ बार का। पज़ानी, सिवाज अरतनाई ज़ानी, ज़ानी, सिवाज अरतनाई अंगहरा पानी, जरे कि चला बड़ हम आप करेंगे इसके बाद से फिर साई बाबा की आरती चालू हो गई जो कि वो भी हमें मिला ऐसा लग रहता कि आज का दिन भगवान ने ऐसे बुलाया है कि बेटा आके जो भी चीजे हो रही है वो सब अपने आशिरबाद लेके जाओ तो मुझे बहुत जादे अच्छा फील हुआ क्योंकि बहुत दिन के बाद ऐसा कुछ मैंने एक्सपिरियन्स किया और फिर आरती करने के बाद हम लोग बाहर निकले घर जाने के लिए और काफी लेट हो गया था गाइज I mean हमें लगा नहीं था कि मंदिर खुला रहेगा बट सब चीजे मिल गए रास्ते में गनपती जा रहे थे तो अच्छा खासा लोग भीड थी और हमें गनपती जी के भी दर्शन हुए जो कि मैं बहुत जादे ऐसा लगा था कि सब जगा भगवानी भगवान ये कर रहे हैं कि सरस सब के दर्शन करके जा एक ही दिन तो हमें प्य आइन घर आने के बाद सीया को देखिये कि क्या कर रहे हैं अगर ये इनसान रहती तो ये दर्वाजा भी खोलती थी बट शी इस सच अ डार्ली आज का बहुत ही जादे अमेजिंग दिन था मुझे बहुत जादे आज अंदर से पीस फील हुगा अगर ये बहुत ताइम के बाद ऐसा मेरे साथ हुगा है जो मैंने जिस तरह से रिती रिवास करके सारी चीज़े की हैं और आज की तरह से पीज़े छेएव पुरा दिन का फास था वो भी ये टाइम थे आइम आए आए का टेल यू क्या टाइम है बट मैं बहुत जादे दी बहुत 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 जादे दी बहुत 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 आदे So, thank you so much guys for watching this video. See you in my next video. Bye!